कि जिसने की शर्म उसके फूटे करम। जो पर्सन नाइन्टी थाउजेंड की जॉब कर रहा था, अगर उसको उन्नीस हजार रुपये पर डे का प्रॉफिट हो रहा है, तो काम करने के इतने अवसर हैं कि जिस भी फील्ड में आप घुस जाएं वहीं पैसा बनाया जा सकता है। दुर्भाग्यवश बहुत सारे लोग कई कई जनरेशन से एक बिजनेस कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी।
Metta's Lifestyle presents world-class hygienic stainless steel modular kitchen, vanity and wardrobe, rust-free, termite-free with soundless technology.
नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, हम लोग लाइफ में कई बार बड़े कॉमन डायलॉग्स को सुनते हैं और वो डायलॉग्स हमें ये बताते हैं कि यार ये जो डायलॉग है ना, ये क्या प्रैक्टिकल है भी या नहीं, क्या रियल लाइफ में ऐसा होता है या नहीं। आपने बड़ा फेमस डायलॉग सुना होगा कि जिसने की शर्म उसके फूटे करम। ज़्यादातर डायलॉग जब मारा जाता है जब कोई छोटा काम कर रहा होता है या ऐसा माना जाता है कि ये काम बहुत छोटा है, है ना। ये भी आपने बड़ा सुना होगा, धंधा कोई छोटा नहीं होता और धंधे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता। ज़्यादातर जब किसी स्मॉल स्केल बिजनेस के बारे में बात आती है तो ये डायलॉग भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। लेकिन जहां पर बिजनेस में रिस्क होता है वहां क्या कहते हैं, रिस्क है तो इश्क है। मतलब जितना ज़्यादा रिस्क होगा उतना ज़्यादा आपके आगे बढ़ने की अपार संभावनाएं होती हैं। लेकिन कई बार यह भी देखा गया है कि लोग बेरोजगारी को लेकर ना हमेशा रोना रोते रहते हैं और ये देखा गया है कि जो बेरोजगारी की समस्या है ना वो पढ़े लिखे व्यक्तियों में ज़्यादा है। मैंने लिखा हुआ देखा था, बेरोजगार वो नहीं जो काम नहीं करता, बेरोजगार वो है जो काम करने के अवसर को नहीं पहचानता। मतलब अपने चारों तरफ आप देखेंगे ना तो काम करने के इतने अवसर हैं कि जिस भी फील्ड में आप घुस जाएं वहीं पैसा बनाया जा सकता है, चाहे वो एमबीए चाय वाला हो, चाहे चायोस हो, या ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। आज इसी विषय पर हम बात करने वाले हैं। फ्रेंड्स, आज जब मैं आपको इस टॉपिक को बताऊंगा तो आपको लगेगा सर आप भी स्मॉल स्केल बिजनेस की बात कर रहे हैं। मैं स्मॉल स्केल बिजनेस की बात नहीं कर रहा। मैं अपने ऑफिस से जा रहा था कहीं पर एक बिजनेस ट्रिप पर, रास्ते में देखा यार एक शॉप के ऊपर बहुत तगड़ी भीड़ लगी हुई है। इतनी भीड़ को देखकर मेरा मन एक तरह से उत्सुक हुआ कि यार यह काम क्या कर रहा है। कहते हैं ना कि जहां पर बिजनेस में सेल बहुत अच्छी है उस बिजनेस को जरूर ऑब्जर्व करना चाहिए। मैंने शॉप के अंदर जब एंटर किया तो देखा एक well handsome well dress up person वहां पर उस बिजनेस को चला रहा था। तो मेरे मन में उत्सुकता हुई यार काम का जो लेवल है तो बड़ा छोटा है, लेकिन जो व्यक्ति वहां काम कर रहा है, जो उस काम को चला रहा है, वो एकदम सूटेड बूटेड और बहुत हैंडसम है, उसका कम्युनिकेशन स्किल्स भी बहुत जानदार है। तो मेरे मन में एक विचार आया यार इससे बात करनी चाहिए। मैंने कहा एक्सक्यूज मी, क्या आप इस शॉप पे जॉब करते हैं या ये आपकी शॉप है? उसने बड़े गर्व से कहा कि सर मैं यहाँ पर जॉब नहीं करता, ये मेरा अपना बिजनेस है। मैंने कहा आपकी पर्सनैलिटी को देखकर तो लगता नहीं है कि यार आप ऐसा बिजनेस करते होंगे। उसने कहा सर क्या फ़र्क पड़ता है पर्सनैलिटी से, पर्सनैलिटी तो बहुत सारे ऐसे लोगों की भी होती है जो ठेला चला रहे होते हैं।
लेकिन हाँ, मैं एक क्वालिफाइड शेफ हूँ और मैं एक कंपनी में जॉब करता था। उस कंपनी का काम था बड़े बड़े फाइव स्टार होटल्स के साथ टाई अप करके उनके साथ प्रोडक्ट्स को डेवलप करने का। और एज अ शेफ मेरी सैलरी नाइन्टी थाउजेंड थी। देखिए, कोई भी व्यक्ति पहली मुलाकात में ये बातें शेयर नहीं करता। आपको भी लग रहा होगा सर आपको कैसे बता दिया। उसने कहा सर आप Dr. Amit Maheshwari है ना, आप motivational speaker and business coach है ना, आपके काफ़ी सारे वीडियोस मैंने देखे हैं और मुझे बहुत अच्छा लगा आप मेरी शॉप पर आए हैं। मैंने कहा हाँ, इसीलिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि आपकी पर्सनैलिटी को आपका बिजनेस मैच नहीं करता, जरा इसके बारे में बताएं। उसने कहा नब्बे हज़ार रुपये मेरी सैलरी थी। मैंने कहा नाइन्टी थाउजेंड सैलरी का जॉब प्रोफाइल छोड़ के आप इस बिजनेस में आ गए, इसका मतलब ये बात तो श्योर है, या तो आपका विजन बिल्कुल डिफरेंट है या आप आज भी इससे ज़्यादा पैसे कमाते हैं। तो उसने कहा सर दोनों ही बातें हैं, मैं आज भी सैलरी से ज़्यादा पैसे कमाता हूँ और मेरा विजन भी बिल्कुल डिफरेंट है। मैंने कहा यार मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आप मुझे अपने बिजनेस का मॉडल बताएं और मैं आपको कुछ ना कुछ हेल्प जरूर करूंगा और कुछ ना कुछ ऐसी बात बताऊंगा जो आपके बिजनेस को नेक्स्ट लेवल पर ले जाएगी। उसने कहा आइए ना सर बैठते हैं। हम लोग केबिन में बैठे, बातचीत करना शुरू किया। उसने कहा कि सर जो काम मैं कर रहा हूँ ना, ऐसा काम तो बहुत सारे स्मॉल स्केल काउंटर्स, ठेले वाले, रेडी लगाने वाले, स्ट्रीट हॉकर्स, बहुत सारे लोग ऐसा काम करते हैं। वही काम मैंने किया लेकिन कुछ यूनिक तरीके से, क्योंकि मैं एक शेफ था तो मुझे हमेशा फूड में क्रिएटिविटी करने की आदत थी। तो उसने momos का स्टॉल लगा रखा था, काफ़ी अच्छे से वेल डिज़ाइंड डेकोरेटेड पूरा वो सेटअप बना हुआ था। फ्रंट पे स्टॉल था लेकिन अंदर पूरा बहुत बड़ा शॉप था और उसके पीछे प्रोडक्शन यूनिट थी। मैंने कहा यार मैं तो सोच रहा था खाली ये स्टॉल लगा हुआ है। कह रहे नहीं सर ये शॉप भी मेरी है, सेटिंग अरेंजमेंट भी मेरा है और प्रोडक्शन के लिए पीछे स्पेस है। मुझे बड़ी क्यूरियोसिटी हुई। मैंने कहा नहीं यार इस बिजनेस को एक्सप्लेन करो। उसने कहा सर जो momos जनरली पब्लिक के लिए बनाया जाता है, मैंने उसको स्टडी किया और मैंने देखा कि इसमें क्या क्रिएटिविटी कर सकता हूँ। मैंने डिफरेंट डिफरेंट momos डेवलप किए, जैसे tri colour momos, tandoori momos, chocolate momos, green momos, wheat momos, fried momos, इसके अलावा हॉट चॉकलेट momos, इसके अलावा आइसक्रीम momos, इसके अलावा पान टेस्ट बेस्ड momos, इसके अलावा बॉडी बिल्डर्स के लिए चिकन बेस्ड momos, बहुत सारी चीज़ें मैंने डेवलप की। और डेवलप करने के बाद ना बड़े प्यार से लोगों को खिलाने लगा। जब खिलाने लगा तो मेरा बिजनेस चल पड़ा, और चल पड़ा तो वो जो ठेला मेरा छोटा सा था, उसके बाद मैंने शॉप ले ली रेंट पर, और शॉप के बाद जब मेरी सेल बढ़ने लगी तो मैंने पीछे गोडाउन ले लिया, और धीरे धीरे करते करते मेरा बिजनेस सेटअप हो गया। मैंने कहा यार देखो वैसे पूछना नहीं चाहिए मुझे, पर इस सेटअप के पीछे पूरा का पूरा टर्नओवर क्या है, सेल क्या है, प्रॉफिट क्या है, कॉस्ट क्या है, थोड़ा इसके बारे में बताएंगे। उन्होंने कहा सर आपको बिल्कुल ज़रूर बताऊंगा और पूरे विश्वास है मुझे कि आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से नहीं हैं, क्योंकि आपके वीडियोज़ में पहले से देखता आ रहा हूँ। उसने मुझे थोड़ा सा एक्सप्लेन किया कि सर नॉर्मल फ्राइड momos जो मैं बनाता हूँ वो थर्टी रुपी पर प्लेट है, ऑन ऑन एवरेज दो सौ प्लेट पर डे मैं सेल करता हूँ। इसका मतलब छः हज़ार रुपये की सेल है मेरी नॉर्मल momos की पर डे की। मैंने कहा कॉस्ट कितनी आती है? उसने कहा सर दस रुपये कॉस्ट आती है, दो सौ के हिसाब से दो हज़ार मेरी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट आती है। मैंने कहा तो चार हज़ार का प्रॉफिट हो गया। फिर आगे देखा कि जो दूसरा momos ने डेवलप किया है वीट बेस्ड momos, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगता है कि भाई आटा मैदा सूजी इनमें से कुछ चीज़ें बॉडी के लिए साइड इफेक्ट होती हैं, तो मैंने वीट मोमो डेवलप किया, वो पचास रुपये प्लेट है, ऑन एन एवरेज सौ प्लेट में बेच देता हूँ डेली। पाँच हज़ार की मेरी सेल है, बीस रुपये की कॉस्ट के हिसाब से दो हज़ार कॉस्ट है, तीन हज़ार का मुझे प्रॉफिट होता है। फिर मैंने डिसाइड किया कि मैं different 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 product develop करूंगा। मैंने तंदूरी मोमो बनाया, सौ रुपये प्लेट, थोड़ा प्रीमियम क्लाइंट के लिए, सौ रुपये प्लेट सौ प्लेट में बेच देता हूँ, दस हज़ार की मेरी सेल होती है, चार हज़ार की कॉस्ट आती है, छः हज़ार प्रॉफिट होता है। मैंने चॉकलेट मोमो बनाया, दो सौ रुपये का उसका सेलिंग प्राइस है, पचास प्लेट्स पर डे मैं सेल कर देता हूँ, दस हज़ार की मेरी सेल आती है, अस्सी रुपये की कॉस्ट आती है, चार हज़ार छः हज़ार का प्रॉफिट आता है। मैंने कहा यार ये जो बिजनेस जिसको लोग स्मॉल स्केल बिजनेस सोचते हैं या किसी गरीब का बिजनेस सोचते हैं, अनपढ़ गंवार का बिजनेस सोचते हैं, आपने तो इस बिजनेस को सिस्टमेटिक तरीके से वेल डिजाइन कर दिया। कह रहे हाँ सर, इसके आगे भी मैं बताने वाला हूँ। मैंने कैलकुलेट किया कि जो उसकी टोटल सेल है वो इकतीस हज़ार रुपये पर डे है और जो कॉस्ट है वो सोलह हज़ार रुपये पर डे है, तो नेट प्रॉफिट उन्नीस हज़ार रुपये पर डे कमाता है। अब मुझे समझ में आया कि हाँ बिल्कुल ठीक बात है, जो पर्सन नाइन्टी थाउजेंड की जॉब कर रहा था अगर उसको उन्नीस हज़ार रुपये पर डे का प्रॉफिट हो रहा है तो वो क्यों ना स्मॉल स्केल बिजनेस करेगा। और विजन को देखते हुए जब चीज़ों को मैंने आगे समझा तो पता चला कि जो सेल है मंथली नौ लाख तीस हज़ार, इकतीस हज़ार के हिसाब से, और जो कॉस्ट है मटेरियल की सोलह हज़ार गुना में तीस, चार लाख अस्सी हज़ार रुपये, और ग्रॉस प्रॉफिट अगर मैं बात करूँ उन दोनों का डिफरेंस तो पाँच लाख सत्तर हज़ार रुपये उसको प्रॉफिट होता है। कह रहे सर लेकिन जब मैं स्मॉल स्केल पे काम करता था ना तो मुझे एक डेढ़ लाख रुपए का प्रॉफिट होता था। आज मेरा प्रॉफिट तो बढ़ा है पर इस प्रॉफिट के साथ मेरी ऑपरेटिंग कॉस्ट भी है। पहले मैं केवल काउंटर लगाता था तो पुलिस वाले को दस पंद्रह हज़ार रुपये देता था, थोड़ा सा जिसकी शॉप के आगे लगाता था दस हज़ार रुपये उसको देता था, मेरा खर्चा बहुत कम था, तो मेरा टर्नओवर भी कम था, मेरा प्रॉफिट भी कम था। फिर उसके बाद जब सिस्टमेटिक काम किया तो मैंने पूरा का पूरा शॉप ले लिया, शॉप के पीछे मैंने गोडाउन ले लिया, वहां बनाना शुरू किया। अब जो मेरा ऑपरेटिंग कॉस्ट है वो दो लाख रुपए पर मंथ है। आज जो मेरी नेट इनकम है वो तीन लाख सत्तर हजार रुपये पर मंथ है। फ्रेंड्स, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप क्या बिजनेस करते हैं, फर्क इस बात से पड़ता है कि क्या आप उस बिजनेस में कुछ यूनिक कर सकते हैं, डिफरेंट कर सकते हैं, क्या बड़ा स्केल अप कर सकते हैं, क्या बड़ा स्केल अप करने के बाद एक्सपेंशन कर सकते हैं। उसने कहा सर ये सब कुछ मेरा विजन है माहेश्वरी जी, और आप तो फ्रेंचाइजी बिजनेस के एक्सपर्ट है, प्लीज़ मुझे हेल्प करें, मैं डेफिनेटली एक दिन पूरे वर्ल्ड में अपना मोमो स्टॉल बना दूंगा। तो और फिर उसने आगे बताया कि सर मैं इस बिजनेस को स्केल अप करना चाहता हूं। दुनिया के जितने भी बिजनेस हैं ना स्मॉल स्केल, उन सबको स्केल अप किया जा सकता है, बशर्ते हमें अपने बिजनेस में कुछ टेक्निक्स लगानी है, कुछ यूनिकनेस सर्च करनी है, उस बिजनेस को स्केल करने का प्रयास करना है, उसके सिस्टमेटिक ऑपरेटिंग सिस्टम्स को डेवलप करना है और बड़े विजन के साथ एक बिजनेस मॉडल बनाना है और बिजनेस मॉडल बना के पूरे विश्व में छा जाना है। ऐसा बहुत सारे लोगों ने किया। बीटीडब्ल्यू, बिट्टू टिक्की वाला, छोटा सा टिक्की स्टॉल, आज पूरे इंडिया में टिक्की के आउटलेट्स बने हुए हैं। एमबीए चाय वाला, चाय तो दुनिया बेचती है लेकिन एमबीए चाय वाला ने बिजनेस मॉडल बेचना शुरू कर दिया। इसके अलावा चायोस, इस तरह से आप देख सकते हैं। केएफसी की भी इसी तरह की स्टोरी है, मेरे यूट्यूब चैनल पर दी हुई है कि कैसे केएफसी ने उस फ्राइड चिकन को पूरे वर्ल्ड में फैला दिया। उसके बाद हल्दीराम, ये तो इंडियन एक ब्रांड है, आप जानते भी हैं, छोटी सी शॉप से शुरू हुआ, धीरे धीरे स्केल अप हुआ, डेवलप हुआ और आज पूरे इंडिया में नहीं पूरे वर्ल्ड में हल्दीराम के आउटलेट्स हैं। बीकानेर वाला, McDonald, Starbucks, Domino's, KFC, Pizza Hut, donut, Subway और ऐसे बहुत सारे, बर्गर किंग। तो ऐसे हज़ारों एग्जाम्पल हैं जिन्होंने स्मॉल स्केल बिजनेस को सही तरीके से डिज़ाइन किया, डेवलप किया और एक्सपेंशन कर लिया। तो मैंने उसको कुछ टिप्स दी और वही टिप्स मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। Start small business without hesitation. बिना किसी हेजिटेशन के ना, आपके मन में जो भी बिजनेस आए, जो बिजनेस आइडिया आए, उसका शुभारंभ कर दो। ये मत सोचो कि धंधा बहुत छोटा है, कोई फर्क नहीं पड़ता कि आज वो छोटा है, कल उसको स्केल अप किया जा सकता है, है ना। डू समथिंग यूनिक. जो भी काम आप कर रहे हैं, अगर ऐसा काम हजारों लोग कर रहे हैं तो उसमें यूनिक आप क्या कर सकते हैं। जैसे वॉशिंग पाउडर बेचने वाली हजारों सेल्समैन थे जो थैले में भर भर कर वॉशिंग पाउडर बेच रहे थे, लेकिन करसन भाई पटेल ने उसको पैक किया और निरमा का ब्रांड बनाया। आज निरमा पूरे वर्ल्ड में बिजनेस करता है। इसके अलावा make business SOP, standard operating procedure. एक बार जब आपका बिजनेस सेट हो जाए, धीरे धीरे वो स्केल अप हो जाए, स्केल अप के बाद आप स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर बना दीजिए। अब एसओपीज क्या होती हैं, इससे रिलेटेड कई सारी वीडियोस मेरे चैनल पर हैं। एसओपी का मतलब होता है काम करने के तरीके को लोगों को एक्सप्लेन कर देना कि आपकी सेल्स टीम, आपकी प्रोडक्शन टीम, आपकी मार्केटिंग टीम इस पैरामीटर को फॉलो करते हुए काम करेगी। <clears throat> जब आप एसओपी डेवलप कर लेंगे तो अपने बिजनेस का मॉडल डेवलप करें कि भाई ये मेरे बिजनेस का मॉडल है, जैसे फ्रेंचाइजी ऑन फ्रेंचाइजी ऑपरेटेड, या आप कोई भी बिजनेस मॉडल कि हम खुद का आउटलेट खोलते हैं या फ्रेंचाइजी ओन्ड के अलावा कंपनी ऑपरेटेड, अलग अलग बिजनेस मॉडल को आप ध्यान से स्टडी करें और एक बिजनेस मॉडल डेवलप करें। Invite people to join your business. दुर्भाग्यवश बहुत सारे लोग कई कई जनरेशन से एक बिजनेस कर रहे हैं, लेकिन उसके बाद भी वो स्केल अप नहीं कर पाते क्योंकि वो अपने बिजनेस का मॉडल डिजाइन नहीं करते, एसओपी डिजाइन नहीं करते, उनके मन में कुछ यूनिकनेस होती ही नहीं है जिसकी वजह से वो आगे बढ़ सकें। And advertise related to find out new business partner, चाहे वो फ्रेंचाइजी हो, डीलर्स हों, डिस्ट्रीब्यूटर्स हों, सी एंड एफ हो, सुपर स्टॉकिस्ट हो।
मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड्स बड़ा स्केल अप कर चुके हैं अपने बिजनेस को। अगर सतमोला ग्रुप का नाम आपने सुना है तो एक हाजमोला की गोली है, हाजमोला की हाजमी की एक गोली है, है ना। ऐसे हजारों उदाहरण हैं जो आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं। इसके अलावा आपके मन में कोई भी प्रश्न है बिजनेस को लेकर, एक्सपेंशन को लेकर, बिजनेस के डेवलपमेंट को लेकर, तो आप वो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो, क्योंकि फ्रेंड्स एक वीडियो छूटा तो सोच लीजिए कि ग्रोथ का एक चांस छूटा। इसीलिए हर वीडियो को ध्यान से देखें, सुनें और अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करें। नोट्स जरूर बनाएं। कोई भी प्रश्न हो तो वो हमें जरूर पूछें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।